आज मैं बना रही हूँ ब्रेड का बहुत ही बढ़िया नाश्ता, ब्रेड चीला या वेजी bread toast भी आप इसे कह सकते हैं। बहुत ही कम समय में ये बन जाता है और बहुत ही कम मेहनत में इसे बनाना भी बहुत आसान है। सुबह के नाश्ता में या शाम के चाय के साथ या फिर बच्चों के लंच बॉक्स में भी आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम ये बेसन का घोल बनाएँगे। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल में हाफ कप के करीब लिया है बेसन और इसमें हम पानी डाल करके इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। जिस तरह से हम डोसे का बैटर जितना हम थिक रखते हैं उतना ही इसे हमें थिक बैटर का बनाना है। तो इसे इस तरह से मिक्स करते हुए बिल्कुल स्मूथ करना है ताकि इसमें जो लम्स हैं वो लम्स ना रहें। तो इस तरह से हम इसे बराबर मिक्स करते रहेंगे। ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है और बिल्कुल इस तरह का हमें इसे बनाना है। अब इसे हम ढक करके थोड़ी देर के लिए रख देंगे। कम से कम दस मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि जो बेसन है वो अच्छे से फूल जाए। तो दस मिनट बाद देखिए ये अच्छे से बेसन फूल गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ये लहसुन और अदरक का पेस्ट। आधा छोटा चम्मच मैंने डाला है और नमक डाल देंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक डाल दें। यहाँ पे मैं ये आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। इसकी जगह पे हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। हल्दी पाउडर, इससे बहुत ही बढ़िया कलर आएगा। तो एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और सब्जियाँ ऐड करेंगे अपनी मनपसंद की। तो यहाँ पर गाजर मैंने डाल दिया है बारीक बारीक कटा हुआ एक छोटा साइज़ का और एक स्मॉल साइज़ का टमाटर और एक स्मॉल साइज़ का प्याज बारीक बारीक काट करके। इसके अलावा भी आप कोई सी भी सब्ज़ी, बीन्स या फिर जो आपको पसंद हो डाल सकते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, आधा छोटा चम्मच। और ये पिज़्ज़ा सीजनिंग मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ, अगर है आपके पास तो डाल दें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे नींबू का रस। तो ये मैंने थोड़ा सा नींबू का रस इसमें एक छोटा चम्मच के करीब इसमें डाल दिया है। और अब ये लास्ट में हम डाल देंगे इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया के पत्ते और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए, इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये हमारा लिक्विड घोल जो है तैयार हो गया। तो अगर आपको ब्रेड का नहीं बनाना है, सिर्फ बेसन से ही बनाना है, तो आप इसी घोल का बना सकते हैं बेसन का चीला। तो यहाँ पर मैंने ब्रेड लिया है, वाइट ब्रेड है, बिल्कुल सॉफ्ट और फ्रेश। और अब हम इस पे तवे पे डालेंगे तेल। तो एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे तेल डाल दिया है और इसमें हम ये डिप करेंगे ब्रेड। इस तरह से हमें डिप करना है और इस तरह से डिप करने के बाद हम इसे रख देंगे इस तवे पे। तो एक साथ आप दो तीन ब्रेड भी बना सकते हैं। तो अभी मैंने इसको पलट दिया है और इसे हमें मीडियम फ्लेम पर ही बनाना है। तो यहाँ पर साइड में मैं एक और रख देती हूँ। एक साथ आप दो तीन भी बना सकते हैं। ये देखिए इस तरह से।
मीडियम फ्लेम पर हम इसे पलटते हुए सेक लेंगे। ऊपर से थोड़ा सा तेल ऐड कर देते हैं और फिर जब नीचे से थोड़ा सिक जाए तब हम इसे इस तरह से पलट देंगे। तो दोनों साइड से हमें इसे सेक लेना है जब तक ये अच्छे से पक ना जाए। बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में, बच्चों को भी ये बहुत पसंद आता है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो ये पक चुका है, दोनों साइड से इसे मैंने अच्छे से सेक लिया है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया और टेस्टी बना है। और इसी तरह से हम बाकी के भी बना लेंगे। तो मैंने यहाँ पे चार ब्रेड का बनाया हुआ है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया गर्मा गर्म नाश्ता बन गया है। और बाकी ये जो घोल बचा है आप उसका बना सकते हैं इस तरह से चीला। तो अगर आप ब्रेड से नहीं बनाना चाहते हैं तो भी आप इसे इस तरह से बेसन से आप इसे चीला बना सकते हैं। तो थोड़ा सा तेल डाल करके हम इसे इस तरह से पतला सा फैला देंगे और ऊपर से हम तेल डाल देंगे। तो थोड़ी देर में पक जाएगा। तो दोनों साइड से हम इसे सेक करके क्रिस्पी सेक लेंगे और ये हमारा चीला बन करके रेडी है। तो एक ही घोल से एक समय में आप दो तरह के नाश्ते बना सकते हैं। तो देखिए बहुत ही बढ़िया नाश्ता बन गया है। तो आप भी बनाइए, ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद एंड बाय बाय।